साथियों, आज की वीडियो का विषय है प्रकृति। प्रकृति क्या है? प्रा धन कृति। प्रा मीन्स प्रारंभिक, कृति मीन्स रचना, अर्थात प्रारंभिक रचना या प्रारंभिक डिजाइन। इसका मतलब है कि हमारे स्रोत से, जहाँ प्रारंभ से हमारी रचना किस तरह से हुई है। अगर हम इसको देखें कि हमारी रचना कैसे हुई है, तो हम समझेंगे कि हमारा सोर्स, हमारा ओरिजिन, स्रोत क्या है। फादर, हमारे पिता और माता, इनका परस्पर पारस्परिक मिलन, जो ये हमारी कंसेप्शन स्टेज है, जब हम गर्भ में आते हैं, वो स्थिति पर हमारे पिता और माता की जेनेटिक फैक्टर्स क्या हैं, वो हमारी रचना का प्रारंभ है, डिजाइन है। तो अगर देखा जाए कि हमारी प्रारंभिक रचना किन बातों पर निर्भर करती है कि फादर भी, पिता भी और माता भी, दोनों पांच पांच तत्वों से बने हुए हैं। दोनों में त्रिगुण है, सतोगुण, रजोगुण और तमोगुण। इन दोनों के तत्व जिस तरीके से हैं, जिस अनुपात में है, वही हमारे जेनेटिक फैक्टर में जो हम बन जाते हैं, वही जेनेटिकली पैतृक रूप से हमें प्राप्त होते हैं। और हमारी प्रकृति इस बात पर भी निर्भर है कि हमारा पोस्ट नेटल यानी गर्भ में और गर्भ के बाद हमारी स्थिति कैसे रहती है। इसका अर्थ है कि माँ की भावनाएं खास तौर से, दोनों की भावनाएं उस समय कैसी हैं और माँ की भावनाएं खास तौर से नेटल स्थिति में, गर्भ में जब बच्चा होता है उस स्थिति में कैसी होती है, और उसके बाद उनको न्यूट्रिशन, पोषक तत्व किस तरीके से मिलते हैं। साथ में हमारी प्रकृति इस बात पर भी निर्भर करती है कि हमारी कार्मिक मेमोरी क्या है। जब हम जन्म लेते हैं तो हमारी कार्मिक स्मृतियां क्या हैं, जो हमारे पिछले जन्म से, पूर्व जन्मों से हमें प्राप्त होती है, हमारी आत्मा के साथ जुड़ी हुई आती है।
ये हमारी प्रकृति बनती है। प्रकृति दो तरह की होती है, एक मानस प्रकृति, एक देह प्रकृति। मानस प्रकृति यानी कि साइकिक नेचर, हमारा मन का सोच कैसी है, वो निर्भर करती है, तीन तरह की होती है, क्योंकि प्रकृति की इस नेचर की जो भी वस्तुएँ हैं वह त्रिगुणात्मक है। प्रकृति त्रिगुणात्मक है, सतोगुण, रजोगुण, तमोगुण। इसी तरीके से देह प्रकृति भी तीन प्रकार की होती है, वात, पित्त और कफ। तो ये फ़िज़िकल नेचर या देह प्रकृति तीन प्रकार की है, वात, पित्त, कफ, और मानस प्रकृति तीन प्रकार की है, सतोगुणी, रजोगुणी और तमोगुणी। ये सब बैलेंस स्टेट या संतुलित स्थिति कौन सी है कि जिस समय हमारा जन्म होता है उस समय हमारे त्रिगुण और हमारे त्रिदोष दोनों ही संतुलित अवस्था में माने जाते हैं। यदि ये संतुलित ना रहे, अगर ये संतुलित नहीं रहते हैं तो विकृति हो जाती। यानी जब हमारा जन्म होता है, जन्म की स्थिति वो एक मेटाबॉलिक पर्सनालिटी को डिसाइड करती है, यानी कि हमारी प्रकृति कैसी होगी इसका निर्णय लेती है, ये निश्चित करती, सुनिश्चित करती है। लेकिन जब किसी वजह से, एनवायरमेंटल फैक्टर से विकृति आ जाती है, विकृति क्यों आएगी? या तो हमें बाहरी वातावरण से हमारी विकृति आएगी, या हमारी लाइफ स्टाइल कैसी है, जिस तरह के हम जीवन जी रहे हैं, जीवन पद्धति क्या है, उस वजह से हमारी विकृति आएगी। ये विकृति ही हमारे जीवन में सभी परेशानियों का, सभी कष्टों का स्रोत होता है। विकृति, प्रकृति का असंतुलित स्थिति ही विकृति है, जैसा कि हमने कहा। अब हम देखें कि किस तरीके से कितने कॉम्बिनेशंस, कितनी तरह के प्रकृति हमारी बन सकती है। इसको हम अगर मुख्यतः ग्रुप बनाएँ तो आते हैं कि वात पित्त कफ से सात तरह की प्रकृति बन सकती है। दैहिक प्रकृति किस तरह से? किसी में वात प्रधान हो, किसी में पित्त प्रधान हो, किसी में कफ प्रधान हो, किसी में वात पित्त प्रधान हो, किसी में पित्त कफ प्रधान हो, किसी में कफ कफ वात प्रधान हो, किसी में तीनों ही प्रधान हो। इस तरीके से अगर देखा जाए तो सात तरह की देही प्रकृति बनती है।
और इसी तरीके से अगर हम मानस प्रकृति देखें तो मानस प्रकृति चरक संहिता, जो महर्षि चरक हुए हैं, जिन्होंने की औषधियों के बारे में काफ़ी कुछ लिखा है, उनके हिसाब से सतोगुण के और रजोगुण तमोगुण से सोलह तरह की मानस प्रकृति बनती है, जिसमें सात तरह के सतोगुण प्रकृति, छह तरह के रजोगुण प्रकृति और तीन तरह के तमोगुण प्रकृति के लोग होते हैं। सतोगुण में क्या होता है? सतोगुण हमारी वर्चूज, हमारे सत यानी विशुद्धता हमारे अंदर किसी भी चीज़ की कितनी है वो निश्चित करती है। अगर हम सतोगुणी हैं तो हम कोशिश करेंगे हम विशुद्ध तरीके से रहें, नियम से चलें। रजोगुण क्या है? रजोगुण राग और द्वेष पर निर्भर करता है। हमारी किसी चीज़ से राग होगा, किसी चीज़ से द्वेष होगा। इसमें प्रमुख तत्व जो है वो क्या हुआ? वो क्रोध। जो रजोगुण प्रधान होते हैं उनमें क्रोध की प्रधानता होगी। जब भी राग और द्वेष उनके ऊपर हावी होंगे तो क्या होगा? उन, उनको क्रोध आएगा, क्योंकि अगर इच्छाई पूरी नहीं हुई तो क्रोध आएगा। इसी तरीके से तमोगुण जो है वो देता है मोह, आलस्य, प्रमाद। इस तरीके से सोलह तरह के गुण बन सकते हैं। तो देह प्रकृति हमारी सात तरीके के और सोलह तरीके की हमारी मानसिक प्रकृति। तो इस तरीके से देखें कि अनगिनत वैरायटी अगणित तरीके की प्रकृतियाँ हो सकती हैं। यदि किसी का वात प्रकृति हो और साथ में रजोगुण और तमोगुण की प्रकृतियाँ हो तो ऐसे व्यक्ति को चित्तद्वेग हो जाता है, यानी उनको एंजाइटी या चिंता बहुत ज़्यादा होगी, जो कि सभी बीमारियों की, सभी तनाव की मूल है। अगर आप देखें कफ क्या होता है, कफ है एनर्जी ऑफ अकुमुलेशन।
जिसमें कि जो शक्तियाँ हैं वो का एकत्रीकरण। हम चाहते हैं कि हमारी शक्ति एक जगह इकट्ठी हो जाए। ये कफ की प्रकृति है। और कफ प्रकृति में जो बीमारियाँ वो अधिकतर हमारे ऊपरी भाग, शरीर के ऊपरी भाग की बीमारियाँ ज़्यादा आती हैं। जब भी हम कफ प्रकृति की प्रधानता होगी तो ऐसे व्यक्ति को जब भी विशिएट होगा, यानी कि जब भी ये कफ कम ज़्यादा होगा, संतुलित होगा, तो उनका शरीर के ऊपरी हिस्से की बीमारियाँ ज़्यादा आएँगी, जैसे कि साइनस या नाक की, गले की, ब्रोंकाई की, फेफड़े की, इस तरह की बीमारियाँ ज़्यादा होंगी। यानी कि सांस की बीमारी, म्यूकस, कफ की बीमारी, कफ जो है जकड़ जाना, एलर्जी की बीमारी, इस तरह की बीमारियाँ कफ प्रकृति के लोगों को ज़्यादा होती है। इसी तरीके से पित्त का अर्थ है एनर्जी ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन। पित्त क्या करता है कि हमारे अन्न को एनर्जी में, शक्ति में परिवर्तित करता है। तो ट्रांसफॉर्मेशन एक परिवर्तन की स्थिति रहती है। पित्त अगर वैसे देखा जाए शारीरिक रूप में तो लीवर में बनता है, गाल ब्लेडर से वो पित्त निकलता है जिसको बाइल्स कहते हैं। तो बेसिकली ये अब अगर आधारभूत रूप से देखा जाए तो पित्त हमारे पाचन तंत्र में ज़्यादा काम आता है। अतः इसके असंतुलित होने पर बीमारियाँ हमारे जो मध्य भाग है शरीर का वहाँ पर ज़्यादा आती है, जैसे पेट की बीमारी, लीवर की बीमारी, तिल्ली की बीमारी, गाल ब्लैडर की बीमारी, पैंक्रियास की बीमारी, ड्यूोडेनम की बीमारी, इस तरह की। इनकी बीमारियाँ क्या हो सकती हैं? जैसे पेप्टिक अल्सर है, गैस्ट्राइटिस है, एजि, एजिटेशन है, मतलब इस तरह की बीमारियाँ शरीर में ज़्यादा आती हैं। इसी तरीके से जिसमें वात असंतुलित हो जाए, कम ज़्यादा हो जाए, तो क्या होगा? एनर्जी ऑफ मूवमेंट। वो मूवमेंट किसी भी चीज़ का हो सकता है, शरीर का गति या मानसिक गति, भावनाओं की गति। दो, ये वात दोनों को ही नियंत्रित करता है। और जब ये वात अनियंत्रित हो जाए, असंतुलित हो जाए, तो क्या होता है? हमारे शरीर के नीचे के भाग की समस्याएँ ज़्यादा बढ़ जाती हैं। यानी स्मॉल इंटेस्टाइन से लेकर छोटे इंटेस्टाइन आंत से लेकर बड़ी आंत और पेल्विक एरिया, इन सब की समस्याएँ बढ़ जाती हैं। जैसे कब्ज होना, कमर के नीचे के भाग में दर्द होना इत्यादि। जो इस तरह की बीमारियाँ हैं, ये वात की समस्याएँ बढ़ा देती इस तरह के हमारे शरीर की सारी बीमारियाँ हमारी देह प्रकृति की विकृति पर निर्भर करती है। देह प्रकृति इसी तरह के मानस प्रकृति की विकृति पर भी निर्भर करती है। तो अगर देख तो देखा जाए तो हमारे देह प्रकृति और मानस प्रकृति में विकृतियाँ आ जाना ही हमारी सारी परेशानी की में मूल में जड़ में है। सात्विक व्यक्ति को बीमारियाँ कम आती हैं, क्योंकि सात्विक व्यक्ति जो है न तो उनके देह प्रकृति विशिएट होती है और न ही वो दूसरे से विशिएट होने देते हैं, यानी वो दूषित नहीं होती इनकी प्रकृति और न ही दूषित होने देते हैं। इस तरीके से क्योंकि वो नियम धर्म से चलते हैं, सतोगुणी है, वो अपने हर नियम को पालन करते हैं। इसी तरह इससे उनके का वात पित्त कफ या सतोगुण रजोगुण तमोगुणी असंतुलित नहीं होते, जबकि रजोगुणी और तमोगुणी व्यक्ति कम पंक्चुअल होते हैं, नियम से कम चलते हैं और उनमें सहन शक्ति भी कम होती है। वो जो भी दर्द है, पेन क्या है, दर्द क्या है, एक सिग्नल है जो शरीर देता है, तो उसको भी बर्दाश्त करने की उनकी क्षमता, सहन करने की क्षमता कम होती है। इस वजह से उनको बीमारियाँ भी ज्यादा आती हैं। इसीलिए महर्षि चरक ने कहा है कि जब भी हम निर्णय लें कि किसको कौन सी दवा देनी है, कौन सी औषधि देनी है, तो हम ये भी समझें कि वो व्यक्ति सतोगुणी है कि रजोगुणी है, तमोगुणी है। इसके अलावा कि कफ प्रधान है कि पित्त प्रधान है या वात प्रधान है। तो अधिकतर देखा गया है कि सतोगुण रखने वाले व्यक्ति कम बीमार पड़ते हैं और बीमार भी पड़ते हैं तो वो जल्दी ही ठीक भी हो जाते हैं, जबकि रजोगुण तमोगुण व्यक्ति को बीमारियाँ भी जल्दी आती हैं और उनको निदान होने में भी समय लगता है। तो इसी वजह से उसकी औषधि भी अलग तरीके से उनको दी जानी चाहिए।